आमतौर पर हमारे घरों में इस तरह के जो बर्तन होते हैं या वेस्ट जो भी चीज़ें होती हैं वो निकलती ही रहती हैं और क्या तो हम इनको फेंक दें या फिर इनसे कोई चीज़ हम बना लें। तो मेरे पास भी देखिए कुछ सामान था और ये बिल्कुल ही ख़राब हो चुके हैं क्योंकि हम नई नई चीज़ें लाते रहते हैं और पुरानी चीज़ें एक साइड में हम रख देते हैं। तो इनको मैं अपने स्टोर रूम से निकाल कर लाई। पहले इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और वॉश करने के बाद इनके ऊपर मैं सब पे वाइट पेंट कर दूंगी। देखिए वाइट पेंट करने से क्या होता है कि जब इसके ऊपर आप कोई दूसरी चीज़ करेंगे ना तो वो थोड़ी सी खिल कर आती है, इसलिए इसको बेस देना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अब ये जो चीज़ें मैं बना रही हूँ इनका आजकल बहुत ही ट्रेंड है। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगी और आपको बड़े-बड़े जो शोरूम वगैरह होते हैं वहाँ भी ये देखने को मिल जाएंगी। तो बहुत ही आसानी से हम इसको घर के अंदर बना सकते हैं। तो देखिए मैंने ना एक साथ ही जो है कि वाइट कलर जो है जहाँ मुझे करना था वहाँ पर मैंने कर लिया है। तो इसमें से कुछ चीज़ें मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी और बाकी चीज़ें मैं फिर नेक्स्ट टाइम कभी शेयर करूंगी। तो ये देखिए चॉपिंग बोर्ड था और ये चॉपिंग बोर्ड मतलब बिल्कुल ही ख़राब हो चुका था और इस तरीके से मेरे पास दो तीन और हैं तो अभी इसका मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ। तो इसके ऊपर देखिए मैंने जो मेरे को कलर पसंद था वो मैंने इस पर कर दिया है। थोड़े मैंने पेस्टल कलर ही लिए हैं और एक ये जो है कि खाली डिब्बा है जो हम कुछ भी स्नैक्स वगैरह लाते हैं या कोई भी आपके पास इस तरह का कंटेनर हो उससे भी आप ये काम कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं अगर आप कोई चीज़ बनाना चाहते हैं तो। तो इस पे देखिए मैंने एक कलर बनाया, वाइट के अंदर थोड़ा सा मैंने ना रेड कलर मिक्स किया और फिर ये वाला जो कलर होता है गाजरिया कलर ये बन जाता है। तो अब दूसरा जो कलर बना रही हूँ वो देखिए मैं ऐसे बना रही हूँ, वाइट कलर लिया और उसके अंदर थोड़ा सा मैंने जो है कि फैब्रिक कलर ऐड कर दिया और ये वाइट कलर वही है जो मैं दीवार पे करती हूँ। और ये डब्बा मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ, कभी ना कभी ये ज़रूरत होती ही रहती है मुझे इसकी। तो अब ये देखिए जितने भी ये मेरे कलर थे ये मैंने सारे कर दिए। एक बार जितने भी चीज़ों को आप कलर करना चाहते हैं ना तो एक बारी में कर लें, क्योंकि फिर बार-बार आपके जो हाथ होते हैं ना वो गंदे हो जाते हैं। तो मैं तो ऐसा ही करती हूँ कि जितना भी मुझे कलरिंग वगैरह करनी होती है वो मैं एक बार करके और फिर इसको सूखने के लिए छोड़ देती हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें हम कलर करके एकदम नई बना सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ बाहर से ही लेके आएँ, तो ख़ुद भी आप अपने हाथों से कोई चीज़ क्रिएट कर सकते हैं।
तो देखिए जो ये पेंट था वो बहुत अच्छे से सूख गया था और अब इसके ऊपर मैं कोई चीज़ लिखूंगी। आप चाहें जो मर्ज़ी आप लिख सकते हैं, जो भी चीज़ आपको ज़्यादा मतलब पसंद है वो चीज़। आप चाहें तो यहाँ पर कोई ड्राइंग वगैरह भी कर सकते हैं। तो आपकी मर्ज़ी है कि जो लिखना चाहें। तो मैंने यहाँ पर कुछ ऐसा चीज़ लिखी है जिसे मैं आती जाती पढ़ूँ तो बहुत अच्छा फ़ील होता है और जैसा मैंने इस पे लिखा है मैं खुद भी वैसी ही हूँ। तो यहाँ देखिए जो फट्टा था ना, एक थोड़ा सा प्लाई का बचा हुआ, जब मैंने किचन का मेकओवर किया था तो ये छोटा सा टुकड़ा बच गया था। तो उसके ऊपर मैंने वो जो चीज़ें हैं वो अच्छे से चिपका दी हैं ग्लू गन की सहायता से। और अब ये देखिए ये एक बहुत ही पुराना जो है कि केटल है और इसको भी मैंने रेड कलर करके और इसके ऊपर वाइट और येलो कलर के जो है कि डॉट्स बना दिए हैं। तो बहुत ही सुंदर लगता है ये इस तरह के जो डॉट्स वगैरह वगैरह की जो चीज़ें होती है ना, ऐसा काम करके। और इस तरह की क्रिएटिविटी करने में मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप भी करेंगे तो आपको भी ये अच्छा लगेगा, आप अपने बच्चों के साथ भी ये चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैं फ़र्स्ट टाइम क्ले लेकर आई हूँ स्टेशनरी की शॉप पे और इसको मैं अभी आ, मतलब मैंने अपनी लाइफ में आज तक इस क्ले का यूज़ नहीं किया है, मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। आमतौर पर मैंने आ, जो है कि पुट्टी का ही मतलब यूज़ लेती हूँ, पुट्टी से ही मैं ये सारी चीज़ें बना लेती हूँ। लेकिन फिर मैंने सोचा कि चलिए इस बार मैं ना ये थोड़े से क्ले लेके मतलब मुझे दिखाई दी और फिर मैंने ले लिया और सोचा कि चलिए इससे ना कोई चीज़ बनाएंगे। तो मुझे थोड़ी सी इसे यूज़ करने में अजीब सा लग रहा था क्योंकि मैं नहीं मतलब फ़र्स्ट टाइम ही कर रही थी तो मुझे इतना एक्सपीरियंस था नहीं। फिर भी आ, मैंने बहुत अच्छे से कोशिश करी और बहुत मतलब मेहनत से फिर मैंने ये चीज़ बना ली है। और मुझे ये काम सही बताऊं तो मैं जब ये पुट्टी से ऐसी चीज़ें बनाती हूँ या फिर कुप्पी वगैरह से तो वो ज़्यादा मुझे थोड़ा सा आसान पड़ता है। लेकिन अपना अपना सबका तरीका होता है। आ, कुछ लोग क्ले से बहुत इजीली काम कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए जो है कि आ, मैंने इसको ना आ, मतलब पहले मैंने हाथों पे पाउडर लगाया था, लेकिन उसके बाद मैंने आ, अपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाया और उसके बाद फिर ये काम अच्छे से मतलब आ, हुआ मुझसे। तो अब इस पे देखिए मैंने जो भी मेरे को लिखना चाहिए था स्टे पॉजिटिव, और ये मैंने लिख दिया है। और बहुत ही एक एक एनर्जी देता है अगर आप इसको पढ़ते हैं तो। कभी भी आप अगर लो फील करें तो इस तरह की चीज़ें आप बोलें या फिर कहीं देख लें तो ये चीज़ें आपको एक मोटिवेशन देती हैं और आप फील करते हैं अच्छा। तो ये जो है कि ऐसी जगह लगाना चाहिए जहाँ पर आप आते जाते देखते रहें। तो इस तरह की आप बहुत सारी चीज़ें लिख कर या पेंट करके अपने घर के मतलब एंट्रेंस पे आप रखें या जहाँ आप ज़्यादा समय बिताते हैं वहाँ ऐसी चीज़ें आप ज़रूर लिख कर रखें। तो अब ये देखिए ऊपर मैंने लगा दिया है एक प्यारा सा हार्ट और ये कितना खूबसूरत लगता है रेड कलर का।
तो यहाँ पर मैंने ये शो किया है कि आप हमेशा अपने दिल से बोलिए, स्टे पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव रहिए, अच्छी बातें सोचिए। नेगेटिव लोगों से जितना आप दूर रह सकते हैं प्लीज़ उनसे दूर रहिए, उनको उनके हाल पे छोड़िए और आप अपना काम करते रहिए। तो ये देखिए काम सारा मेरा कंप्लीट हो गया है। और अब ये जो डब्बा था ना जिसको मैंने पेंट किया था, इसको क्या करूँगी मैं, इसके ऊपर पेस्ट करूँगी। और पेस्ट करने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ ग्लू गन का। और ग्लू गन से बहुत इजीली काम हो जाता है। आप चाहें तो फेविकॉल वगैरह से भी पेस्ट कर सकते हैं क्योंकि ये ज़्यादा भारी नहीं है। और अगर बाई चांस आपके पास ऐसा डब्बा नहीं है तो आप कोई भी प्लास्टिक की जो बॉटल होती है उसका जो पीछे वाला हिस्सा है उसको कट करके आप उस पर पेंट कर दें या कोई भी फैब्रिक वगैरह या जो है कि पेपर वगैरह लगा के आप ऐसा काम कर सकते हैं। तो अब ये देखिए बहुत आसानी से मतलब ये सूख भी जाता है और बहुत अच्छे से ये स्टिक हो गया है। और अब क्या करूँगी, इसके अंदर मैं थोड़े से ये आर्टिफिशियल फ्लावर होते हैं ना, ये मेरे पास रखी हुई थी। मैं दिवाली को बहुत सारी ये जो है कि मालाएं लेकर आई थी। तो ये भी प्लास्टिक की होती हैं, इनमें भी वेट नहीं होता है और ये बहुत ही आसानी से आ, मतलब ये लग जाती हैं और बहुत ही सुंदर ये लगती हैं। तो इसको भी मैं क्या करूँगी कि दो तीन फोल्ड करके और जो ये हमने बाउल रखा है ना, इसके अंदर हम इसको चिपका देंगे। और इन फूलों की तरह से हमको भी हमेशा मुस्कुराते रहना चाहिए। ये हमें एक you know एक आपको एक संदेश देते हैं कि आप आ, जो नेचर वाली चीज़ें हैं उनसे हमें सीखना चाहिए कि फ्लावर हो, आर्टिफिशियल हो या फिर आप नेचुरल फ्लावर हो, वो हमको ये ही शो करते हैं, एक ऐसा इंडिकेट करते हैं कि आप इस तरीके से रहना सीखिए। तो ये देखिए मैंने इसको ना अच्छे से लगा दिया है और ये मतलब बहुत जल्दी चिपक जाते हैं और ये रेडी हो गया। बहुत ही सुंदर एक DIY अभी मैं आपको शो करूँगी। अभी थोड़ा सा ये काम और कर लेते हैं।
और अब ये जो चीज़ें हैं ना जिनको मैंने ग्लू गन की सहायता से इसको चिपका दिया था और इसके ऊपर अब मैं मतलब डिज़ाइन डालूँगी तो डिज़ाइन आप कोई भी डाल सकते हैं जो भी आप डालना चाहें। और ये बहुत ही मतलब आपको देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन भी इसको मैंने देखा था और इसको मैंने मार्केट में भी देखा था, बहुत ही सुंदर ये लगता है। तो जैसा डिज़ाइन आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर बहुत ही जो बेसिक डिज़ाइन है वो डाल रही हूँ, लेकिन ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो इसके लिए आप कोई भी जैसे कलर वाले पेन्स होते हैं इनका यूज़ कर सकते हैं, फैब्रिक कलर्स का यूज़ कर सकते हैं। तो जितने भी आप वाइब्रेंट कलर हैं, ज़्यादा मतलब एकदम मतलब खिलते हुए जो कलर होते हैं ना, उनका इस्तेमाल करेंगे तो ये मतलब बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। तो इस तरीके से हम चीज़ों को यूज़ करके अपने घर में या किचन में कहीं भी आ, मतलब Wall Decor के रूप में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा एक सुंदर सा हमारा जो है कि वेस्ट सामान से एक DIY बन गया है। तो अब बनने के बाद इसको मैं आपको दिखाऊंगी फाइनल लुक। तो चलिए पहले इसको हम पूरा अच्छे से पेंट कर लेते हैं और पेंट करने के बाद आप चाहें तो इन सभी चीज़ों के ऊपर जो है कि वार्निश की एक लेयर कर सकते हैं। और अब लूँगी मैं एक डोरी और डोरी की सहायता से इसको मैं बांध दूंगी अच्छे से। अगर आप ऐसे नहीं बांधना चाहते हैं तो कोई कील वगैरह से भी आप बांध सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल आसान तरीका है। और यहाँ पर भी जो हमारा जो होल बना हुआ है ना, ये जो चॉपिंग बोर्ड है इसके ऊपर और इसके अंदर हम एक ऐसे डोरी निकालेंगे और इसको भी अच्छे से हम हैंग करने के लिए एक मतलब <laughs> जो है कि जुगाड़ बना देंगे। और अब ये जो केटल थी इसका जो पीछे का हैंडल था इसके ऊपर भी हम एक डोरी को बांध देंगे और फिर अब ये रेडी हो गए हैं हमारे तीनों DIY।
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको कोई भी चीज़ अच्छी लगी हो ना तो इसको लाइक कीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। और पहली बार अगर आप मेरे चैनल पे आए हैं ना तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, मस्त रहें, स्टे पॉजिटिव, अच्छी बातें सोचें और अच्छे लोगों से बात करें। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।